Friends, myself JB from Study IQ. Bank PO की इंटरव्यू पे जाने वाले बच्चों से कुछ बातचीत कर रहे हैं इस वजह से ताकि वो अपनी इंटरव्यू में अच्छे से तैयारी कर सकें। तो उनसे अक्सर पूछ लिया जाता है पॉजिटिव पेमेंट सिस्टम क्या है। तो फ्रेंड्स, पॉजिटिव पेमेंट सिस्टम जो है वो फर्स्ट जनवरी 2021 को स्टार्ट किया गया और इसमें जो कस्टमर हैं, डिपॉजिटर हैं, उन्हीं के इंटरेस्ट को सेव करने के लिए ये सिस्टम आरबीआई के द्वारा दिया गया था। इस सिस्टम के अनुसार अगर आप डिपॉजिटर होते हुए पचास हज़ार या इससे ज़्यादा का चेक काट रहे हैं तो आप बैंक को इन्फॉर्म करें या ना करें, ऑप्शनल है। अदरवाइज़ आपको बैंक को इन्फॉर्म करना है भाई आपके चेक का नंबर क्या है, डेट क्या है और चेक का पेई कौन है, चेक का अमाउंट कौन सा है। इस तरह की डिटेल आपने अपने बैंक को इंटरनेट से, एसएमएस से देनी चाहिए ताकि आपको कोई भी फाइनेंशियल मिसहैप जो है वो फेस करनी ना पड़े। अब ये तो फिफ्टी थाउजेंड या उससे अब आपका तो ऑप्शनल है, कस्टमर करे आया के ना करे। लेकिन जब ये अमाउंट पाँच लाख या उससे ज़्यादा हो जाता है तब ये मैंडेटरी बन जाता है कस्टमर के लिए, डिपॉजिटर के लिए। तब उन्हें जो भी चेक वो इशू करने जा रहे हैं उनके बारे में आपको पॉजिटिव पेमेंट सिस्टम अडॉप्ट करना चाहिए। दूसरे शब्दों में जो पाँच लाख या उससे ज़्यादा चेक कर रहे हैं इशू, तो उन्हें चेक की डेट और चेक का अमाउंट, पेई का नाम, चेक नंबर, ये सारी चीज़ें फर्निश करनी करनी पड़ेंगी बैंक को, ताकि जब पेमेंट के लिए ये चेक आए तो उसे वो वेरीफाई कर सकें, किसी किस्म का चेक के बारे में फ्रॉड ना हो सके, कोई फाइनेंशियल मिसहैप एक्सपीरियंस आप ना करें।
बैंकों को भी यही कहा गया है भी पचास हज़ार तक तो मैंडेटरी रखें, पाँच लाख या अबव आप एक लिमिट निर्धारित कर लें अपने कस्टमर्स को, उन्हें अच्छे से आगाह कर दें, इन्फॉर्म कर दें ताकि वो इस सिस्टम को अपना सकें। ये सिस्टम का सीधा सीधा मतलब है ताकि चेकों पे किए जाने वाले फ्रॉड जो हैं वो रोके जा सकें, उन्हें होने से पहले ही जो है रोक लिया जाए, चेक कर लिया जाए। ये इसका पॉजिटिव पेमेंट सिस्टम का मतलब है। ये अक्सर इंटरव्यू के दौरान पूछे गए क्वेश्चनों में ये एक मेजर क्वेश्चन अक्सर होता है। और देखें, चेक के बारे में ये भी पूछ लिया जाता है, अगर इंक्वेट इंस्ट्रूमेंट हो, चेक जो है उसमें ड्रॉर ने सिग्नेचर तो कर दिए, ना पेई का नाम लिखा गया है, ना कोई डेट डाली गई है, ना अमाउंट डाला गया है, तो एक तरह का ब्लैंक है चेक। चेक पे सिर्फ दस्तखत हैं तो ड्रॉर के हैं, बाकी खाली है। अब इसे भरने का अधिकार किसे है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो फ्रेंड्स इंटरव्यू के दौरान पूछा जाता है। आप अपने प्लेस पे, अपनी कॉपी पे लिखें, देखें आप क्या इसका आंसर देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह के इंक्वेट इंस्ट्रूमेंट को ड्रॉर भी भर सकता है और होल्डर भी भर सकता है। होल्डर का मतलब ये है, whosoever is the holder of that cheque, वो इसे कंप्लीट कर सकता है। अगर वो इस चेक में टेन थाउजेंड रुपीज़ भर देगा तो इसका मतलब बैंक को ये मैंडेट है, हुक्म है, ऑर्डर है भी ये दस हज़ार पे करे। तो ब्लैंक चेक भरा होल्डर से जाए या ड्रॉर से जाए तो ये मैंडेट ये मानी जाएगी भाई ये हुक्म जो था ये ड्रॉर की तरफ से था, चेक काटने वाले की तरफ से था। जैसे कि आप जानते हैं चेक में तीन पार्टियां होती हैं, एक ड्रॉर होता है खातेदार, और एक पेई होता है जिसके हक, हक में चेक काटा जाता है, और एक ड्रॉई होता है। एक तो ड्रॉर हुआ, एक पेई हुआ, एक ड्रॉई हुआ। ड्रॉई बैंक होता है जिसकी जिम्मेवारी चेक की पेमेंट करने की होती है। सो तीन पार्टियां होती हैं चेक में। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कितनी पार्टियां हैं, तो ये तीन पार्टियां हैं। लेकिन कई दफ़ा एक ही व्यक्ति दो पार्टियों का रोल भी अदा कर सकता है। जैसे ड्रॉर है, ड्रॉर ने फ्रेंड सिग्नेचर कर लिए, चेक ड्रॉ कर लिया, पेई की जगह उसने लिख दिया सेल्फ, जब उसने सेल्फ लिख दिया तो इसका मतलब है जो ड्रॉर है खुद ही ड्रॉई है और खुद ही पेई है। तो इस तरह पार्टियां तीन होती हैं, कई दफ़ा वो दो रह जाती हैं, क्योंकि इंटरव्यू में कंफ्यूज करने के लिए ये कह देते हैं भी कितनी पार्टियां होती हैं, आप कहेंगे तीन, तो फिर वो कह देंगे नहीं यार दो भी हो सकती हैं, तो आप उसका आंसर देंगे भी दो तब होंगी जब ड्रॉर अपने ही हक में चेक को काट लेगा और ख़ुद इसका पेई बन जाएगा, तब ये पार्टियां जो होंगी दो रह जाएंगी। अदरवाइज ये पार्टियां तीन हैं। इस केस में भी जहां ड्रॉर ने सेल्फ लिखा है यहाँ भी पार्टियां तीन ही हैं, लेकिन उसने एक पार्टी जो है पेई का, उसने ये रोल जो है खुद एज्यूम कर लिया है। तो इस तरह के भी फ्रेंड्स क्वेश्चन जो हैं वो डाले जा सकते हैं। अगर सपोज कोई चेक में बाकी सारा भरा हुआ डेट भरनी रह जाए तो इस तरह के जो चेक होंगे जो डेट नहीं भरेगी तो आप कहें बैंक भर लेगा, बैंक नहीं भरेगा कभी भी, ये होल्डर भरेगा या ड्रॉर भरेगा। कई दफ़ा इंटरव्यू में पूछा गया क्या बैंक भर लेगा, फिर चेक सारा कंप्लीट है, डेट नहीं उस पर डाली गई, क्या बैंक भर लेगा इस तरह की डेट? तो आप कॉन्फिडेंस से रिप्लाई करें, हौसले से रिप्लाई करें भी ये जो डेट होगी ये बैंक कभी नहीं भरेगा, होल्डर या ड्रॉर भरेगा, या अगर जो पेई लेके आया है वो होल्डर ही है, उसे बैंक कहेगा अभी आप भर दें। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चनों का ध्यान रखेंगे और अच्छे से अपनी इंटरव्यू दे के आएंगे। So wish you all the best, thank you very much.